Welcome to my channel. Thumbnail से आपको पता चल गया आज हम क्या बनाने जा रहे हैं। हाँ जी, masala Parwal. ये रेसिपी आपको अच्छा लगे तो लाइक एंड शेयर करना ना भूले। masala Parwal के लिए हमने 500 ग्राम Parwal ले लिया। इसे धो के छील के साफ कर लेंगे। सारे Parwal छील लिया, अच्छे से धो भी लिया। अब इस Parwal को दोनों तरफ से कट लगा देंगे। सारे Parwal को रेडी कर लेते हैं कट लगा के। कुछ मसाला रेडी कर लेते हैं। मसाले के लिए हमने लिया दो इंच अदरक के टुकड़े, छः से सात कलियाँ लहसुन के और एक छोटी चम्मच ये सरसों का दाने ले लिया। इसे हम पीस लेंगे और सूखे मसाले में एक पेस्ट बना लेंगे। इसके लिए हम एक छोटी बाउल में ले लिया half teaspoon turmeric powder, half teaspoon लाल मिर्च powder, one and half teaspoon जीरा पाउडर और वन एंड हाफ टीस्पून धनिया पाउडर। इसे पानी से हम एक पेस्ट बना लेंगे। पेस्ट बना के साइड में रख देंगे। अब एक कढ़ाई में दो टेबलस्पून ऑयल गरम कर लिया। उसमें सारे Parwal को हम अच्छे से फ्राई कर लेंगे। कलछी को चलाते हुए हम सारे Parwal को फ्राई कर लेंगे अच्छे तरीके से। उलट पलट के सारे Parwal fry कर लें। फ्राई करते टाइम फ्लेम मीडियम रखें। ये बहुत ही टेस्टी बनता है, खाने में भी लाजवाब होता है। आप एक बार ज़रूर बना के खाइए। सारे Parwal fry हो गया, भून गया। अब इसे निकाल के साइड में रख देंगे। अब इसी कढ़ाई में टू टेबलस्पून ऑयल और डाल दिया। इसमें हमने जो मसाले, सूखे मसाले का पेस्ट बना के रखे थे वो डालेंगे।
सूखे मसाले का पेस्ट डाल दिया। इसे दो मिनट भूनेंगे। दो मिनट अच्छे से चलाते हुए भूनेंगे। अब हमने जो सरसों, अदरक और लहसुन का पेस्ट बना के रखे थे, उसको भी डाल देंगे और सारे मसाले को अच्छे से मिला देंगे और इसे पाँच मिनट तक भूनेंगे। स्वाद अनुसार नमक डाल दिया, इसे भी मिला दिया और अच्छे से भूनेंगे। ढक के मीडियम टू लो फ्लेम में इसको पकने देंगे। करीब पाँच मिनट हो गया। अब हम इसे इसी मसाले में Parwal ऐड करेंगे। भुना हुआ Parwal इसमें ऐड कर देंगे। सारे Parwal ऐड करके अच्छे से मसाले के साथ मिक्स्ड करेंगे। मसाले का कोट हो जाए Parwal के ऊपर, अच्छे से मिक्स करके हुए भुनेंगे मसाले के साथ Parwal को। अब इसे ढक के पकाएंगे तीन से चार मिनट। बीच में हमने वन फोर्थ कप पानी डाल दिया था ढक्कन खोल के। अब इसे थोड़ा सा चला देंगे और फिर से ढक देंगे पाँच मिनट के लिए। करीब पाँच मिनट हो गया, ऑयल भी सेपरेट हो गया। देखिए हमारा Parwal रेडी। इसे हम सर्व कर लेते हैं। खाने में बहुत ही लाजवाब होता है। आप ये एक बार ज़रूर बनाइए। और ये रेसिपी आपको कैसा लगा, आपके अनुभव मुझे कमेंट में बताइए। अच्छा लगा तो भी, नहीं लगा तो भी। Thank you for watching my channel.